राष्ट्र क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी के राष्ट्र अध्यच गोपाल राय ने कहा कि केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार और प्रदेश की योगी सरकार विकास के पत पर अग्रसर है उन्होंने कहा कि सौभागे है कि नरेंदर मोदी जैसा प्रधान मंत्री देश को मिला है उन्होंने कहा कि गुरु गुरक्षनात के आसिरवात से मुख्य मंत्री योगी आधितिनात के नेत्रित में गुरकपूर और समगर पुर्वांचल विकास की और अग्रसर है तथा मुख्य मंत्री के नेतृत में पूर्वांचल विकास का रोड मैप तयार हो रहा है और सरकार के उन समस्त जिलों को विकास के पत पर अग्रसर करने के लिए कारे कर रही है इस असर पर राष्टे क्रांतिकारी समाजवादी पार्टी के राष्टे महा मंत्री विश्नु दत्राय, सन्जय राए, राष्टे संगथन मंत्री फौजी किशन लाल गौड सेट अनेलोग मौजूद रहे इस संबन में गुरपुर नियूस से बात करते हुए राष्ट करांतिकारी समाजवाधी पार्टी के राष्ट यद्यज गोपाल राय ने कहा इंडिया को देखी रहे हैं मुस्लिम मानों का जो तीन तलक का मुद्दा था उसको इन्होंने साल्व किया और रोजगारों को रोजगार दिलाने के लिए अवसर वो दे रहे हैं साथ में सबसे बड़ी बात यह कि अस्थाई सदर्सिता के लिए सन्युक्त राष्ट संग में 94 में 184 देश समर्थन करें यह बहुत ही आश्चल जनक बात है यह देश व्यापी हर्थ का विश्य है ऐसे में मुद्दी जी को जितनी तारिफ किया ले हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री लोगी आधित नाति जी भी ऐसा कार कर रहे हैं जो विकास का तुकार यहां पर दे जी आज हम लोगों ने प्रिस कर से दिश्य है बत्सदी है संगिधन के लोगों से मिला दुला और अपनी है आप लोगों से भी बात्चीत करने का मुख्या मिला